यदि नींबू के पौधे पर लार्वा का अटैक हो जाए तो नींबू की पत्तियाँ ख़राब हो जाती हैं, अतः पौधा ख़राब हो जाता है। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि नींबू की पौधे पर जब लार्वा का अटैक हो जाए, मकड़ी का अटैक हो जाए, तो हम अपने नींबू के पौधे को कैसे बचाएं। क्योंकि नींबू के पौधे पे आपने देखा होगा कि पत्तियां मुड़ने लगती हैं और फल भी ख़राब हो जाते हैं। तो आज की वीडियो में मैं लेके आया हूं दोस्तों एक घरेलू उपचार, जिससे नींबू के पौधे से ये बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाएगी और आपका नींबू का पौधा एकदम सुरक्षित रहेगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मेरे सामने आप जो नींबू का पौधा देख रहे हैं, देखिए दोस्तों, इसमें लार्वा का बहुत अटैक है और नींबू की पत्तियां मुड़ने लगी हैं। फल बनता है, ये फल को ख़राब कर देती हैं, क्योंकि ये अपना डंक मारते हैं और इसमें अंडे छोड़ देते हैं, तो नींबू का जो पौधा है वो ख़राब होने लगता है। यदि देखिए नींबू के पौधे में मकड़ी या मच्छर का प्रकोप होने लगे, उसी समय हमको नींबू के पौधे पर सावधानी बरतना शुरू कर देना चाहिए। ये जो नींबू का पौधा है देखिए, बिल्कुल इसकी पत्तियां मुड़ चुकी हैं और पत्तियां पीली होकर गिरने लगी हैं। इस बीमारी का भयंकर प्रकोप हमारे नींबू के पौधे पे हुआ है। अब इस बीमारी को नींबू के पौधे से ख़त्म करने के लिए आज हम घरेलू उपचार के बारे में जानेंगे, जिससे आपके नींबू के पौधे में अवश्य ही छुटकारा इस बीमारी से मिलेगा। इस पर मैं एक वीडियो पहले भी बना चुका हूँ, यदि वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो उस वीडियो को आप जाके देख सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। तो जब दोस्तों नींबू के पौधे पर लार्वा का अटैक हो जाए, पत्तियां मुड़ने लगें और आपका नींबू का पौधा ख़राब होने लगे बिल्कुल, तो आपको उस समय क्या करना है अपने नींबू के पौधे के साथ। देखिए, आपका नींबू का पौधा ज़मीन पर लगा हो या आपने गमलों में लगाया हो, तो आपको सबसे पहला काम तो ये करना है, सबसे ज़्यादा आप अपने नींबू को धूप में रखें, उतना नींबू के लिए बेहतर है। ये जो नींबू का पौधा आप देख रहे हैं, इसमें फल भी बने हुए हैं और ये पूरी तरह से नींबू का पौधा धूप में ही रखा हुआ है। जो घरेलू उपचार हम बता रहे हैं नींबू के पौधे के लिए, आइए दोस्तों अब हम उसके बारे में भी आपको बता देते हैं। मेरे सामने आप जो देख रहे हैं मेरे हाथ में, ये मैंने गार्लिक यानी कि लहसुन को लिया हुआ है। अब इसमें से हम पाँच छः पोती लेंगे और इसे साफ़ करके हम अपने नींबू के पौधे के लिए इससे organic pesticides बनाएंगे। आप नींबू के पौधे पे इंसेक्टिसाइड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमको पाँच छः इसमें पोती लेनी है और ये जो मेरे हाथ में आप देख रहे हैं, ये दोस्तों हमने नीम ऑयल लिया हुआ है। अगर आपके पास नीम ऑयल नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप कुछ नीम की पत्तियां लीजिए पौधे से।
और आपको लहसुन लेना है। इन दोनों चीज़ों को आप अच्छी तरीके से आ, कूट के यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे खल्लड़ लिया हुआ है। अच्छी तरीके से मैं कूट लेता हूँ लहसुन को, क्योंकि नीम ऑयल मेरे पास पहले से है तो इसे मैं अभी इसमें नहीं डालूँगा। अगर नहीं होता तो मैं कुछ नीम की पत्तियाँ लेता और इसमें अच्छी तरीके से कूट लेने के बाद में इसे हम बॉल कर दें। चलिए इसे हम कूट लेते हैं। इसमें थोड़ा सा पानी हम डालेंगे और इसे बॉल करेंगे। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी देखिए मैंने डाल दिया है। अब इसे अच्छी तरीके से हल्का सा हम और कूटेंगे पानी में ही और इसे अब हम बॉल कर लेते हैं। और इस चीज़ को दोस्तों आप अपने नींबू के पौधे के लिए बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। अब देखिए हमने इसे बॉल करने के लिए यहाँ पे रख दिया है। अभी ये कुछ देर में अच्छी तरीके से बॉल हो जाएगा। तो बॉल हो चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब बॉल होने के बाद में अब हमको क्या करना है, ये छान लेना है। ये मैंने छान के तैयार कर दिया है। जैसा कि मैंने आपको बताया नीम ऑयल इस्तेमाल करेंगे, तो देखिए हमने थोड़ा सा इसमें नीम ऑयल मिक्स कर लिया है और ये पूरी तरह से उनके तैयार हो चुका है। अब हमको क्या करना है, अब हमको एक स्प्रे बोतल चाहिए। तो देखिए हमने यहाँ पे एक स्प्रे बोतल को लिया हुआ है और इसे हम डाले देते हैं इस बोतल के अंदर, और उसके बाद में हम अपने नींबू के पौधे पे इसका इस्तेमाल करेंगे। हफ्ते में आप नींबू के पौधे पे दो बार इस्तेमाल कर दें तो आपके नींबू के पौधे पे लार्वा का अटैक नहीं रहेगा। आपके नींबू के पौधे पे जितने भी कीट बनेंगे, जितनी भी मकड़ी बन जाती हैं, वो सभी ख़त्म हो जाएंगी और आपका पौधा एकदम हेल्दी रहेगा। और इस चीज़ को आप आसानी से घर पे बना सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से देखिए हमको पूरे पौधे पे इसका स्प्रे कर देना है। तो ये घरेलू उपचार मैंने आपको बता दिया है दोस्तों कि आप अपने नींबू के पौधे से लार्वा को कैसे ख़त्म कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी। चैनल पे आप पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, जिससे अन्य लोग इस जानकारी का लाभ ले सकें। दोस्तों अगली वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.